साथी सुप्रभात, मैं Dr Suresh Pandey. साइकिलिंग के साथ सकारात्मक चर्चा में आज हम जानेंगे उन सात जापानी सिद्धांतों के बारे में जो हमारे जीवन में आमूल चूल परिवर्तन ला सकते हैं। साथियों, पहला सिद्धांत है IKIGAI. IKIGAI का मतलब होता है हमें अपने जीवन में अपने जीवन के पर्पस की खोज कर, करते हुए उन सब कार्यों को करते चलना जिनसे हमें खुशी मिलती है। साथियों, दूसरा जापानी सिद्धांत है SHIKITA ga NAI. SHIKITA ga NAI का मतलब होता है उन सब चीजों को स्वीकार करना जिसे हम चेंज नहीं कर सकते। साथियों, जिस प्रकार से मौसम का नियंत्रण हमारे हाथ में नहीं होता है, हम जैसा भी मौसम होता है उसे एक्सेप्ट करते हैं, उसी प्रकार SHIKITA ga NAI हमें प्रेरित करती है उन सब चीजों को स्वीकार करने के लिए जिसका नियंत्रण हमारे हाथ में नहीं है। तीसरा जापानी सिद्धांत है WABISABI. साथियों, WABISABI का मतलब होता है फाइंड पीस इन इम्परफेक्शन, यानी कि दूसरों की कमियों को, उनकी लिमिटेशंस को, उनके इम्परफेक्शंस को स्वीकार करते चलें। साथियों, जीवन में यदि हम अपने मित्रों का, अपने जीवन साथी का, अपने परिजनों का इम्परफेक्शन स्वीकार कर लेते हैं तो जीवन शांति से गुजरने लगता है। चौथा जापानी सिद्धांत है GAMAN. GAMAN means preserving your dignity during the tough time, यानी कि चुनौतीपूर्ण समय के दौरान, कठिन समय के दौरान इमोशनल मैच्योरिटी दिखाते हुए सेल्फ कंट्रोल यानी अपने आप को नियंत्रित करते हुए चलना। अगला और पांचवा सिद्धांत है OUBAITORI. OUBAITORI मीन्स अपनी तुलना दूसरों से न करना। Do not compare our self with others. और छठा जापानी सिद्धांत है काइजन। काइजन का मतलब होता है कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट, यानी कि हमेशा सुधार करते हुए चलना। और सातवां और अंतिम सिद्धांत है SHUHARI. SHUHARI का मतलब होता है कि सु मतलब learn the basics by following the teachers teaching of one master, सिद्धांतों को सीखें। और हा मतलब स्टार्ट एक्सपेरिमेंटिंग, जो सीखे गए बिंदुओं को प्रयोग में लाएं। और री मतलब Focus on innovation and ability to apply your learning to a variety of situations. मत, मतलब इनोवेशन के माध्यम से सीखे गए बिंदुओं में से नई खोज करते चलें। साथियों, आइए हम सभी इन जापानी सिद्धांतों को, इन सात सिद्धांतों को अपने जीवन में उतारते हुए अपने जीवन का कायाकल्प करते चलें। धन्यवाद। Dr Suresh पाण्डेय, सुविनय चिकित्सालय, Kota.